आप सभी को पल्स परिवार की ओर से एलर्जिक सत्ता के बारे में मैं कुछ बतलाना चाहता हूँ कि आज हम एक बहुत कौमन समस्या से जूज रहें कि एलर्जी एलर्जी वास्तों में सरेर की अंद्रूनी छमता है जो बाहरी तत्तों को जो विकार उत्पन करते हैं उससे फूड और ड्रग अलर्जी यानि कोई भी खाना जो सरेर को नहीं रही बरदास्त हो पाता है या शरीर नहीं पचा पाता है उसकी वज़े से if फूड अलर्जी होती है उसी प्रकार कई सारी दवाईया है जो हम जानते हुए या नहीं जानते हुए कभी खा ले तो उससे भी एलर्जी की भरपूर संभावना होती है और ये कभी-कभी इतनी घातक होती है कि जानलेवा भी हो सकती है इसलिए बिना किसी डॉक्टरी सलाह के कोई भी दवा का सेवन यथा संभाव परहेज करे उसी प्रकार वातावरन आज जब-जब मौसम बदली होती है जाय ठंडा से गरम, घरम से ठंडा, जगह की बदली होती है रांची से मदराश चले गया, मदराश से रांची आ गया तो जब इस तरह का वातावरन में बदला होता है तब भी एलर्जी की सुरुवात होती है जो हम कहते हैं अक्सर आए दिन की पानी चेंज हुआ इसलिए ये एलर्जी की समस्या होती है तो ये वातावरन चेंज होने से भी एलर्जी की समस्या होती है तो इसलिए जिन किनी को भी ऐसी स्थिती की सामना करनी पड़ती हो, वो अपना विशेष ध्यान रखे, खान पान में विशेष करके ध्यान रखे, साथ ही जब कभी पर्प्तयवार होता है, तो हम घर की साफ सफाई करते हैं, नए कपले पहनते हैं, तो जितने भी घर में एक कपड़ू प्रकार से जा सबस्क्राइब सबस्क्राइब कमल, एक जेकदी होसाय के अगर उसको इस्तेमाल करें तो इससे भी कई प्रकार की से जिवियर यहिए इलर्जी इक रियक्शनस होते हां तो जब कभी इस तरह का उन सबस्क्राइब बदली हो जगह बदली हो खाना पीना का बदलाव हो तो इसे ध्यान दे कि ऐसी कोई चीजे बेवज़ा नहीं इस्तेमाल करें और अपना ध्यान खुद रखे स्वस्त रहें सुरक्षित रहें धन्यवाद नमस्कार जोहार मैं डॉक्टर अत्री गंगोपाध्याय कंसल्टेंट पल्मोनलोजिस्ट पल्स अस्पताल राची वर्ल्ड अलर्जी वीक यानि विश्व अलर्जी सप्ता में मैं ये मिसेज देना चाहता हूँ कि जैसे कोवेट के बाद हम लोग वापस दुनिया में नए तरीके से जीना सीख रहे हैं अलर्जी की संख्या, अलर्जी की मात्रा बहुत हद तक बड़ी है जितने लोग COVID से सफर किये थे इनमें बहुत लोगों को allergy की परेशानिया हो रही है जैसे बार-बार छीकाना, नाक बन, नाक से पानी, कभी-कभी खुजली होना, शरीर में दाने निकलना कभी-कभी सूखी खासी, साथ में गले में इरिटेशन होना यह सब allergy के लक्षन है, इसका इलाज सम्भव है, नागा ना करे, किसी भी allergy specialist डॉक्टर से मिलिए जो भी डॉक्टर स्किन के स्पेशलिस्ट होते है वो चमडे की ऐलर्जी का इलाज करते है ENT के स्पेशलिस्ट होते है नाक के ऐलर्जी का इलाज करते है पल्मोलोजिस्ट होते है छाती और गले के ऐलर्जी का इलाज करते है एलर्जी का इलाद संभव है एलर्जी का दवा बहुत सेफ है और हम लोग सब इस बिमारी को मात दे सकते है आप सब का दिन शुब हो मैं ड्रॉकर साकेत कुमार कंसल्टेंट काडियोलोजिस्ट पल्स उस्पिटल रांची अभी हम लोग वर्ल्ड एलर्जी का वेरनेस विक सलिब्रेट कर रहे है एलर्जी काडियोलोजिस्ट प्वाइंट ओव के इंपोर्टेंट है क्योंकि जो एलर्जी के पेसेंट होते हैं या फिर अस्तमा के पेसेंट होते हैं उनका एरिक्स भी ज्यादा होता है वह पुछ जो हमारे सहर में है, वह है स्मोक, मैंले डूटू वहिपुलर पॉलूशन, दूसरा है डस्ट, तीसरा है कुछ-कुछ फूट पार्टकुल्स, जैसे सीफूट से एलर्जी हो सकता है, या कुछ-कुछ ड्रग्स होते हैं, जिन से एलर्जी हो सकता है. जो टूस क्वाद काउज है और इस्पेसिट इस मुझत बॉलिथ, और स क्याख्यति के लग्नाश Знаे, वह उन उन और इस से बच करहना है, तो कैसे हम लोग को हमारे हर्ट पर और लंग पे बुरा सा डालते हैं, इसव Stockholm लिडल होता है, जो कि ERB के थरूए कि मैं चला जाता है औ और वहां पे inflammatory response create करता है, जिससे हमारे lungs को plus जो chemical systemic inflammatory response भी होता है, जो कि heart के muscles को भी badly affect करते हैं और heart का pumping function भी उसे कम हो सकता है, plus OBP को बढ़ा सकते हैं, heart attack के लिए ज्यादा risk बढ़ा सकते हैं, और एक severe form of allergy होता है, जिससे कि जिसको एन फैलक्सिस पोलते हैं, और जिसमें हमारा complete cardiovascular shutdown हो जाता है, जो कि medical emergency है, तो जो भी पेसेंट है, लर्जी से affected या फिरस्थमा से affected वो अपना लाइफ इस्ट्राइल का प्रोपर ख्याल रखें, प्रोपर जो medicine prescribed किया गया है, आपको डॉक्टर के दवार और medicine इस करें, अगर बाहर निकलते हैं, डर्ट से, पलोशन से बच के रहें, और जो भी और इस्पेसली जो प्रिडार्टी पोपलेशन है, उनको भी अलर्जी और इस्टमा जादा कॉमन होता है, और ऐसा देखा गया है कि जो जिनको इस्टमा होता है बच्चों में, वो बड़े होने पे उनको हर्ट की विमारियां भी होती है, लाइक डियाबिटिज्म, लाइक है, साइपर टेंशन, तो अपना लाइफ एस्टाइल को ध्यान रखें, पलोशन से डर्स से बच के रहें, और medicine जो भी है उसको टाइम पे लेते रहें, थोड़ा सा prevention से हम लोग long term complications को prevent कर सकते हैं